बिस्मिल्लाइ रभ्मान रहीम, असलाम लेकॉम, रभ्यजिद्नी इल्मा, डियर स्टूडेंट्स, आज हम एंट्रोड़क्शन तो बिजनिस का एक छोटा सा टॉपिक पढ़ेंगे, हर एक टॉपिक पहले से अलग होगा और उसको माइंड में आपने जरूर बिठाना है, आपको ऐसे लगेंगे जैसे आप अपने आप से बातें कर रहे हैं, आप रूटीन की बातें कर रहे हैं, जब तक आप अपने माइंड को बिजनिस वाला नहीं बनाएंगे, तब तक आपके लिए ये सुब्जेक्ट एक मुश्कल सुब्जेक्ट रहेगा, जब आप इसको एक अपने लाइफ में अपलाइई करेंगे, जो इस बात सीखेंगे, जो पढ़ेंगे उसको अपने अन्वायर में, अपने आपको इस उन्वायर में में रख करेंगे तो वह मुश्किल नहीं लगेगें तो जो बिजनिस की हम बात करेंगे ऑवराल जो भी चैसेप पढ़ इस ск्रीन है इसको आप भूल जाएं कि स्क्रीन पर क्या लिखा हुआ है आप माइंड में ये रखें कि जब किसी से बात की जाती है कि आप क्या करते हैं तो maximum लोग जो जौब नहीं करते वो अपना बताते हैं कि मैं बिजनेस करता हूँ तो business एक छोटे से छोटा भी हो सकता है, एक बड़े से बड़ा business भी हो सकता है तो business करने का मतलब यह है कि उस बंदे का जो काम है, उसके साथ automatically कुछ न कुछ चीजें अटैच हो जाती है जैसा कि अगर हम बात करें कि एक सांप है तो सांप का नाम लेते ही हमें उसकी नेचर का पता चल जाता है कि वो जहरीला होता है और लंबूतरा टाइप होता है और उसकी टांगे नहीं होती काट सकता है, जहरीला होता है जहर उसके अंदर होती है तो मतलब हम उस पर believe नहीं करते अच्छा और एक हम हमें कोई कुईसी के बारे में बता दे कि फलाँ बंदा धोके बाज है तो हम उससे vigilant हो जाते हैं कि इसकी शायद nature में कोई धोका देना है तो हम उससे avoid करते हैं अब आग की बात करें तो fire आग की nature है कि वो जलाती है अब एक गन की बात करें पिस्टल की बात करें तो उसकी nature है कि उसके अंदर अगर आपने बुलेट डाली होगी उसको प्रापर एक mechanism के जरी उसका operate करेंगे तो वो खतरनाक होगी तो हर एक की हमने मिसाल से बात की तो हर चीज़ की एक अलग से nature है तो business की भी बात करें तो business की भी कुछ nature है जो business के अंदर कुछ न कुछ बुनियादी बाते हैं जो होना लाजमी हैं जिस तरीके से हर एक की हमने example quote की तो इस तरीके से business की भी कुछ अपनी nature है उस nature पे ही हम आज बात करेंगे the following points state the nature of a business in brief number one क्या है economic activity सबसे पहले आपने उस वक्त तक आगे नहीं जाना किसी भी चीज में जिब तक आपको एक चीज़ की proper understanding ना हो जाए तो study में कहीं पे भी आप जाएं तो problem ही तबी होता है जब हमें कुछ चीज़ें समय नहीं आती और हम skip करके next phase में चले जाते हैं और पिछला concept में हम confused हो जोते हैं तो हमने इस course में जो भी बात सीखनी है उसको concept clear करके उसके बाद आगे move करना है तो economic क्या होता है economic का मतलब यह होता है कि जो resources हैं जो आपके पास कोई भी बंदा है हर एक के पास resources होते हैं किसी के पास कम होते हैं किसी के पास ज्यादा होते हैं कोई खुद से earn कर रहता है कोई किसी से ले रहता है जैसे बेटा होगा तो बाप से लेगा और बाप है तो खुद earn करेगा ठीक है तो economic का मतलब यह होता है कि हमारे पास जो resources होते हैं हमने उनको उस जगह पे इस्तमाल करना होता है wisely जहां पे उसकी actually ज्यादा से ज्यादा जरूरत होती है कि अगर मुझे प्यास लगी है तो मेरे पास अगर फर्ज किया 100 rupees है तो सबसे पहले उन मेंसे मैं प्यास बुजाओंगा प्यास के बाद अगर मुझे भूक लगी तो भूक मिटाओंगा उसके बाद next मैं कुछ सोचूँगा उसके बारे में तो जो बहुत बुन्यादी बात होगी बहुत मेरी अशद जरूरत होगी उस पैसे में से मैं पहले उस जरूरत को पूरा करने की पूरी कोशिश करूँगा और जो बंदा अपने resources को उस जगह पे सही तरह के से इस्तमाल करता है जहां पे उसकी जरूरत होती है और future में उसको फाइदा होता है तो वो economically की vigilant बंदा होता है wise person होता है economic की रोज से तो जो resources हैं उनका सही जगह पे इस्तमाल ही economic या economy या economic activity कहते है तो activity होती किसी काम करने है यानि कि आपका resources का सही जगह पे इस्तमाल करना वो होता है economic activity तो business में भी business के साथ क्या होता है business में भी हम वो चीज़ लेके आते हैं business के अंदर या business में हम वो चीज प्रोड्यूस करते हैं वहां पे sell करते हैं अब हमने raw material purchase करना है तो हम वहां से purchase करेंगे जहां से हमें कम से कम कीमत और अच्छी से अच्छी quality का मिलेगा और हम जब sell करेंगे तो उस जगह पे sell करेंगे जहां पे customer हमें ज्यादा से ज्यादा benefit देगा तो दोनों side से हम देख रहते हैं तो business का मतलब यह है कि दोनों हर लाहाँ से अपने विजिल नेटरनर जहां पे आपको फाइदा होगा वो आपने करना है कोई भी बंदा अपने business में ऐसा नहीं करेगा कि एक लाग की चीज़ परचेज करके raw material उसको processing के बाद 50,000 के बेच दे तो आप देख लें कि business की nature है कि आपने उसमें से margin रखके sell करना है तो business is an economic activity as it is concerned with the creation of wealth through the satisfaction of human wants तो होता क्या है हम उससे जरूरियात जिन्दगी पूरी करते हैं तो business कोई भी run करेगा उससे कहाए profit generate करेगा उस profit से अपनी जरूरियत को पूरा करेगा तो यह है economic activity उसके अंदर generate और हो रही हुती यानि कि wealth को maximize किया जा रहा हुता है उसके बाद human activity दूसरी एक जरूरी जो element उसमें है जो उसकी business की nature में एक तो वहाँ से profit business से earn किया जाता है दूसरा होता है human activity अगर इंसान को निकाल दिया जाए तो कोई business नहीं रहता मैं अगर simply आपको कहूँ कि कोई भी आप कहाए कि यह factory जो है मेरी है और उसमें कोई इंसान काम नहीं करता तो वो मुंकिन ही नहीं है कि वो business run हो तो जरूरी है कि जहां पर business हो वहां पर human activity involved होती है कोई ले रहा होता है कोई दे रहा होता है कोई buy का रहा होता है कोई sell का रहा होता है इस तरह की कोई मज़ूरी का रहा होता है कोई मज़ूरी दे रहा होता है तो यह human activity का process ज़रूरी है बिजनेस की नेचर में. Business is an economic activity and every economic activity is done by human beings. The business is one of the most important human activities. Next जो है, थर्ड नंबर पे, यह एक social process है. Social process क्योंता है, business is run by the owners and employees with the help of professional and customer, thus business is a social process. तो मतलब इसमें एक society involved होती है. एक बंदा उस business को on करता है, जो उसका मालक होता है, वो किसी या तो खुद काम करता है या दूसरे लोगों को employee राख लेता है, वो काम उसके लिए करते हैं, उससे या तो कोई चीज बनती है, product बनती है, या service render की जाती है, तो वो दूसरे लोगों को offer करते हैं, दूसरे लोग उसको accept करते हैं, उसके बदले में उसको पैसे देते हैं. उस पैसे रुपए से वो business flow होता है, run होता है, उससे अपनी ज़रूरियात है, जो business की ज़रूरियात है और जो के काम करने वाले लोग हैं, वो salaries वहां से लेते हैं, तो ये एक social process है, society के अंदर ही मुम्किन है, अगर society को वहां से निकाल दिया जाए, तो कोई business operate नहीं होगा, क्योंकि business का ultimately मकसद ये है, कि लोगों की जरूरियात को पूरा करना, किसी ना किसी तरीके से directly या indirectly, तो हम ये कह सकते हैं, कि ये business का एक जो process है, ये society के अंदर ही मुम्किन है, socially लोगों को किसी ना किसी तरीके से involve का रहता है, और फैदा पहुंचा रहता है, तो ये एक system भी है, तो ये business के नेचर के एक बात करें, तो एक system है, वैसे नहीं हो सकता, कि आप ऐसे ही कोई चीज लें औ और बस रख दें और बेचे नहीं, और business आपका चल जागा है, बलकि एक process है, आप उस फर्द कि आपके mind में कोई business आता है, तो पहले आपके mind में idea होना ज़रूरी है, फिर उसको execute करने के लिए आपके पास resources होना चाहिए, फिर उसके जगह आपके पास कोई ने कोई जमीन का आ रहा हो, process हो रहा हो, उसे चीजें बन रही हो, वो pack हो रही हो, वो sell हो रही हो, उससे money आ रहा हो, वो किसी bank में जा रहा हो, और proper उसके expenditure हो रहा हो, तो ये एक पूरा system है, बिगहर system के ये काम नहीं चल सकता, business is a systematic arrangement of various elements, which leads to the attainment of particular objective, according to the well-established plan, जो भी आपका plan होगा, उसके मताबिक, मुक्तलिफ जो segments हैं, उनको मिला के, ये सारे का सारा system चलेगा, तो ये हमने, आज एक छोटा सा topic लेकर, conceptually strong था, कि business की nature क्या है, इसके अंदर चार, जो नेचर के अंदर, जो चार basic elements type हैं, तो वो आप जरूरी हैं कि उनको समझें, एक तो है economic activity, दूसरे human activity है, social process है, और system के जरीए ये काम चल रहता है, बाकी लेक्चर में मिलते हैं, इन्शाला आने वाले लेक्चर तक के लिए मुझे इजादा देजिए, खुदा आफिस.